हिंदी फिल्म जगत के हैंसन ही मैन अभिनेता धर्मेंदर आज 81 साल के हो गए अपनी आगार फिल्मों से लोगों के दिलों में राज करने वाले धर्मेंदर की फिल्में आज भी लोग बड़ी रोचकता से देखते हैं यही नई युवागर भी धर्मेंदर साहब का मुरीद है विकीपीडिया के मताबिक धर्मेंदर साहब ने अपने फिल्मी जीवन में अभी तक तकरीबन 247 फिल्मों में काम किया है बता दे कि साथकी की मिसाल धर्मजी आज भी किसानों वाले जिन्दगी जीते हैं आज हम आपको धर्मजी की लोनावला के पास उनके फार्म हाउस में बिताए फुर्सत के लम्हों की कुछ फोटोस दिखाने वाले हैं तस्वीरों में आप देखेंगे कि इतने बड़े स्टार होने के बाद भी धर्मजी खुद अपने हातों से गाय का दूध निकाल रहे हैं और साथ ही अपने पाल्दोर डॉक्स के साथ खेल भी रहे हैं एक इंटर्व्यू के दोरान धर्मेंद्रे ने कहा था मैं जट हूँ और जट जमीन और अपने खेतों से प्यार करता है इन दिनों मेरा ज़ादातर समय लोनावला अस्थित अपने फार्म हाउस पर ही बीटता है धर्म पाजी ने बताया कि अभी उनका फोकस और्गनिक खेती पर है और हम चावल उगाते हैं फार्म हाउस पर मेरी कुछ भैसे भी हैं धर्म ने अपनी करियर में शोले, मा, चाचा भतीजा, धर्मवीर, राश्तिलग, सल्तनत और यकीन जैसी कई पॉपलर फिल्मों में काम किया है 81 साल के हो चुके धर्मेंद्र को आकरी बार साल 2015 में सेकंड हैंड हैंड सब में देखा गया था जिससे गोविता की बेटी टीना आहुचा ने बॉलिवूड डेब्यू किया था उनकी दो अन्य फिल्म में इश्क दे मारे और चियर सेलिब्रेटिंग लाइफ फिलहाल अंडर प्रोडक्शन है न्यूज रूम से फिल्म यद्डा की रिपोर्ट